नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड में। मैं हूं आपके साथ संगीता यदुवंशी। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस बड़ी खबर के साथ। कोरोना को लेकर एक बड़ी और अहम जानकारी, जहां पर कोरोना ने आज फिर तोड़े सभी रिकॉर्ड। पिछले 24 घंटों में तीन लाख चवालीस हजार नौ सौ उनचास नए मामले दर्ज किए गए हैं। देश में एक दिन में 2,620 लोगों की मौत हो गई है, वहीं दो लाख बीस हजार तीन सौ बयासी लोग रिकवर हो चुके हैं। लेकिन प्रदेश में अभी भी पच्चीस लाख तैंतालीस हजार नौ सौ चौदह केसेस एक्टिव हैं। कोरोना को लेकर बड़ी और अहम जानकारी से लगातार आपको रूबरू करवा रहे हैं, जहां पर अभी भी देश में पच्चीस लाख तैंतालीस हजार से ज्यादा कोरोना के केसेस एक्टिव है। कोरोना ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। कोरोना का जिस तरीके से ब्रेक फेल हो गया उसको देखते हुए रिकॉर्ड तोड़ मामले दर्ज किए जा रहे हैं। ऐसे में अगर कोरोना की बात की जाए तो बढ़ते कोरोना आंकड़ों को देखते हुए देश में लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोरोना नियमों का पालन करने की अपील कर रहे हैं। 24 घंटों की बात की जाए तो तीन लाख चवालीस हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। एक दिन में 2,620 लोगों की मौत हो गई है, वहीं दो लाख बीस हजार तीन सौ बयासी लोग अभी तक कोरोना से रिकवर हो चुके हैं। लेकिन देश में पच्चीस लाख तैंतालीस हजार नौ सौ चौदह केसेस अभी भी एक्टिव है, जो कि एक गंभीर विषय है। कोरोना से आज जिस तरीके से रिकॉर्ड तोड़ मामले सामने आ रहे हैं उसको देखते हुए केंद्र सरकार, प्रदेश सरकारें लगातार अपील कर रही हैं जनता से कि कोरोना नियमों का सख्ती से पालन किया जाए। देश में एक दिन में 2,620 लोगों की मौत हो गई है, वहीं दो लाख बीस हजार तीन सौ बयासी लोग अभी तक कोरोना से रिकवर हो चुके हैं। लेकिन अभी भी देश में पच्चीस लाख तैंतालीस हजार नौ सौ चौदह केसेस एक्टिव हैं।